हेलो दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का भीहार अपडेट के एक और फ्रेस एपिशोड में आज के इस वीडियो में आठ दस अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं आपके बड़े ही काम का अपडेट है तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा आपको बता दें यहाँ पर जो पहला अपडेट निकल करा रहा है वो गेहुं खरीद से लेकर है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पैक्सो में अब गेहुं की खरीद सुरू हो चुकी है यहाँ पर जो खरीद की बाद बताई जा रही है वो 15 जूलाई तक चलेगा अब आपको आगे बता दें किरिसी विभाग के पोटल से निवन्धित की सानों से की जा रही है गेहुं की खरीद सभी 6,800 पैक्सो एवं बैपार मंडलो को दिया गया निर्देश्ट आगे आपको बता दें खरीद संग्रह वग उन्वत्ता जाच के लिए राजे खादे निगम नोडल एजेंसी सरकार द्वारा समर्थन मुल जो यहाँ पर बताया जा रहा है साथी साथ किसानों को 48 गंटे के भीटर डीवीटी के माध्यम से दिये जाएंगे पैसे यानि 48 गंटे के अंदर आपको पैसा आपके खाते में डायरेक्ट बेनेफिट ट्रांसफर के माध्यम से सेंड कर दिया जाएगा और 15 जुलाई तक इसकी खरीद होगी अब आईए न सेंड किया कि मुखिया मास्क साबुन वगरा खा जाते हैं हम लोगों तक पहुचाते नहीं है तो अब इसमें कुछ अपडेट कर दिया गया है आपको बता दें कि इस बार मुखिया नहीं बलकि पंचायत सचीव और कारेपालक सहायक जो है घर घर जाकर मास्क और साबुन बाटेंगे चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ नेक्स्ट अपडेट आपको बता दें अब यहां पर राज में पंचायत चुनाओ पर फैसला आयोग ने 15 दिन के लिए टाल दिया है आपको बता दें यहां पर करोना के बढ़ते मामलों के बीच बिहार में पंचायत चुनाओ को लेकर फंस गया है राज जे निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाओ को लेकर अधिसुशना पर स्ताव भेजने के तयारी को टाल दिया है आयोग अब पंचायत आम चुनाओ 2020 को लेकर अधिसुशना जारी किये जाने के लिए 15 दिनों के बाद पर स्थीतियों की समिक्षा करेगा उसके आधार पर चुनाव कराने का निरने लिया जाएगा अगला अपडेट आपको बता दें यहाँ पर करोना का जो सीजन चल रहा है उससे आप वाकिफी होंगे आपको बता दें मुझे बताने की जरूत नहीं यहाँ पर बहुत सारी न्यू यहाँ आप समझ पहा रहा होंगे आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पर संसांदर भी भाग ने भी अफिल कर दी है कि जो प्रवासी मजदूर हैं जो बाहर के प्रदुशों में काम कर रहे हैं जैसे दिल्ली, मुंबई, कलगता, चिन्नाई में काम कर रहे हैं तो वो अपने घर को आपस लोट आए चुकि जो सिच्वेशन है वो दिन ब विपरकार की अर्शुःधघा नहीं होगी आगे आपको बता दें आपता भी भाग ने सभी अंड्यबंडल में कुअरटाइन यह सूरत आमदाबाद, मुंबाई, पूने, दिल्ली, गाजियाबाद, फरीदाबाद, गुलगाओ, नौइडा, कुलकत्ता, बैंगलूर, एवाम अनुशहरों से आने वालों को इन कॉरिंटाइन शेंटर में रखा जाएगा। आगे आपको बता दें, जो पिछले साल सर्म संसांधन विभागन में 25 लाग सर्मी कि यहाँ पर पंजिकरित हुए थे, और उनको एक एक हजार रुपिया शाहतारासी भी दी गई थी, तो जिन लोगों ने अभी तक पंजिकरित नहीं किया है, यानि पंजिकरित नहीं किया है यहाँ पर आपदा परमंधन में, ठीक है, तो जाकर पंजिकरित कर सकते हैं, पोटल जो है ओपेन हो चुका है, और जो पिछले वाला जो 25 लाग जिन्हों ने आवेदन दिया था, जो इसमें पंजिकरित हैं, उनको पिछले साल एक हजार रुपे मिला था लिकिन इस साल भी ऑफिसल नोडिफिकेशन नहीं है, हाला कि जैसे ही एक हजार रुपे देने की बात अगर कही जाती है, तो मैं आपको नेक्स चूडिय पे बता दूँगा, आपको जनकारी दे दूँगा, अगला अपडेट जो निखल करा रहा है, आपको बता दे कॉरंटाइन चेंटर पूरी जनकारी ले जाएगी, ताकि उन्हीं सरकार की योजनाव का लाथ मिल सके, आपको बता दे निमंधन के बाद सरमिकों को उनके सिकल्स के तहत रोजगार, इसकिल के तहत रोजगार वगरा भी दिया जाएगा, उससे जोड़ा जाएगा, हाला कि जो रोजगार की बात पाईगी, नहीं दे पाएगी, ये एक बड़ा सवाल है, अगर दे पाएगी, तो क्या वो संतुष्ट होंगे, यहाँ पर जोप काड़ की अगर बात करें, तो जो जोप काड़ जो लोगों को बनता है, उस जोप काड़ के तहत लोग जो काम करते है, उसका भी उसको पैसा नहीं मिलता है, कर अपसर इतना बढ़ चुका है कि जो काड़ वाले को जो पैसा भी आता है, तो सेटिंग करके वगरा, इधर उधर करके उनका पैसा भी उनसे ले जाता है, कुछ पैसे उन्हें थमा दिया जाते हैं, ठीक है, तो आप आईए, आज आईए, चुकि बहुत स गंभीर हो जाईए, इस मामले में बाहर मत निकल लिए, बहुत जरूरी हो तभी आप निकल लिए, चुकि आप देख पार होंगे, जो पटना बगएरा बड़े-बड़े शिटी का जो इस्तिती है, सिच्वेशन है, वहाँ पर देखिए, आप ऑक्सिजन की कमी है, लोग ऐ गोश्रा किया है कि 18 वर्स या इस से उपर के सभी बिहारवासियों को कुरोना टीका करन राजसरकार अब मुफ्त कराएगी, आप कुटादे उन्होंने बुद्वार को स्वेम ट्वीट कर इसकी जनकारी दिया है, साथी साथ मालूम हो कि एक मैसी 18 वर्स की उपर के सभी लो परवाले को मुफ्त में टीका टीका जो है वो दिया जा रहा है, तो तयार हो जाईए अब टीका लगवाने के लिए, आगे आपको उता दें, यहां पर बताया जा रहा है कि शर्मिको को आईशमान से जोड़ने को दिया 110 क्रोर का प्रीमियम, तो जैसा कि हमने आपको पिछ प्रशमान योजना से जोड़ दिया जाएगा, और साथी साथ यहां पर बिहार सरकार यह भी कह रही है कि अगर आप किसी भी परदेश से आ रहे हैं, तो उनके लिए टॉल फी नंबर भी जारी कर दिया गया है, या आप इसक्रीन पर देख पा रहे होंगे, वहां पर आप मंदी हो, या फिर घर आने का कोई भी प्रोब्लम हो, शमस्या हो, तो वहां पर आप बात कर सकते हैं, ठीक है, बागी सरकार के तरफ से यह लागातार निर्देश दिया जा रहा है, कि आप आईए और आपको रोजगार भी दिया जाएगा, जैसे नलजल योजना में हो गया और सरकारी बहुत निर्बान हो गया, तो ऐसे ऐसे जगों पर इसकिल के हिसाब से उनको रोजगार भी दिया जाएगा, तो बस आज के लिए इतना ही आई हो पासा करते हैं, कि वीडियो आपको पसंद आए होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, आप क्या सुझ और सकंद आए मेरे करिए तो वीडियो कुम का अबस आए ञे लाइक एंच लगार ञे बहां पासा ही करिए, तो पासा सुझा एवापको रहार आए।